हालो स्ट्रेंट्स चैप्टर ट्रेंगर्स के कंटिनेशन में इस वीडियो में नेक्स्ट टू वेश्चेंस प्वेश्चन नूबर 3 और 4 कवर कर रहा हूं और इसका जस्ट टू सेव टाइम मैंने फीगर बना दिया है और आपको लेंग्विज पढ़के भी फीगर बनानी आ आपना चाहिए एक लाइन सेग्मेंट बीसी और इडी इक्वल प्रपेंडिकुलस 90 का साइन भी आ गया और इक्वैलिटी का साइन भी आ गया तो प्रूव यह करना है सेडी बाइसेट्स एबी यानि सेडी ने एडी के दो इक्वल पार्ट्स किये तो यह प्रूव करना है सबसे पहले जस्ट फॉर रिवीजन सेख आपको बदा दूं कि कॉंगर्वेंसी के रूल्स क्या है उसी रूल्स को फॉलो करके ही कॉंगर्वेंसी हो सकती है एं देन उनके सीपी सीटी जी रिजल्ट आ सकता है जैसे आपको मैंने प्रीवेस वीडियो में एसे थियरम का दि बड़ रूज से सारा याद होने ही चाहिए कि किन रूज से कॉंगर्वेंसी हो सकती है तो देखे इस कॉष्चन के लिए अगर हम इसे केरफुली देखें इन तो ट्रियंगल के अंदर एक यह और यह के वर्टी के लिए बोजी ट्रियंगल से हैं तो आई इस त्राट विद दो ट्रेंगल में अगर पहले AOD लिखा तो AOD में है एंगल 1 और इसमें है एंगल 2 रिजन आएगा वर्टिकली अपोजिट एंगल्स देन AOD के पास एंगल A है एंड इसके पास एंगल B है तो इसके पास AD है एंड उसके पास BC है तो यह आपको गिवन है क्योंकि लेंग्विज पे है इक्वल प्रपेंडिकुलस तो देखें सीक्रेंस भी रखें जो कॉंग्रेंसी का रूल यूज करना है एंगल-एंगल-साइड इस एकोल तो एंगल-एंगल-साइड देरफोर बाइंगल-एंगल-साइड रूल यानि AAS रूल हम इनकी लिखलेंगे कॉंगरेंसी ट्रेंगल AOD पॉंगरेंट ट्रेंगल BOC अब आपको बताते हैं CPCT का चान मीनिंग है उसका मीनिंग है corresponding parts of congruented triangles that is triangle में 6 parts हैं 3 sides और 3 angles किनी 3 से congruency prove हुई होगी remaining 3 parts can be taken as CPCT तो जैसे इसके दर हमने AD वाली side तो use की बट ये side तो use नहीं की तो it can be taken as CPCT ये side use नहीं की तो it can be taken as CPCT therefore AO is equal to BO CPCT and hence proved तो ये इसका perfect proof है इसका जैसे आपको exam में लिखना चाहिए इस question में देखें आपको यह दिर्ख है line L parallel Q and line L parallel M and P parallel Q और A और C को join कर दिया है तो आपको prove करना इस case में ये दो triangle congruent हो हो जाएंगी in fact next chapter जब आप पड़ोगे quadrilateral का तो उसमें तो parallel की definition ही यही है कि each pair of opposite side is parallel देरफट से parallel और parallelogram में फिर property है कि any diagonal फे parallelogram divide it into two congruent triangles तो उसके अंदर आएगा quadrilateral chapter में आएगा जो इसके बाद कवर होगा but for the time में यहां कैसे करना है इसका proof हां को बता देता हूं तो we start with proof in this way in triangle जिनकी भी प्रूव करनी है ABC and triangle CDA जो दो प्रूव करनी इन ही का इखे तो देखे ABC के पास अगर मैं कहूं let us say angle ABC के पास यहां है let us say यह वाला angle है let us say angle 1 है तो इसके equal CDA के पास यहां भी है यह it is angle 2 तो angle 1 is equal to angle 2 I can write as alternate angles या इसे लिख दें alternate angles या फिर पूरा लिख दें कि L parallel M and AC is transversal ऐसे भी लिख सकते हैं L parallel M and AC is transversal या लिख दी हमने alternate angles अगर यह alternate angles हैं तो AC यह इस ट्रेंगल के पास भी है इसके पास भी है तो I can write AC is equal to CA यह common है आप AC is equal to AC लिखो तो भी चल जाएगा but better AC is equal to CA लिखो यह common है similarly अगर आप ABC में देखो तो ABC में यह angle है let us say it is angle 3 तो अगर यह angle 3 है तो इसके equal क्योंकि यह parallel है यह transversal है तो यह इधर वाला यह that is angle 4 they again are equal reason being alternate angles अब आप इन दो triangle में देखें हम रूल अपलाई कि यह angle side angle और ASA theorem है तो therefore by ASA triangle APC congruent triangle CDA and hence proved and इसके CPCT आपको मनें बता दिया कि अगर बाती कुछ parts पूचेंग तो CPCT में वह भी लिए जा सकते हैं तो अगर concept wise समझ आया हो वीडियो अच्छी लगे जरूर एक अच्छा सा लाइक देतो अपने सभी friends को सभी classmates को share कर लो और चैनल Salooja class को जरूर subscribe कर लो क्योंकि आपको पूरा 9th और पूरा 10th physics, chemistry और math और कहीं help की कहीं aid की need नहीं पड़ेगी अगर आप मेरे चैनल के सारी वीडियो को carefully watch करके notes prepare कर लेंगे तो that is very much guaranteed कि आपको और कोई help की need नहीं पड़ेगी thank you for watching the video